ये कहानी है 1870 से 1871 के बीच में हुए फ्रांस और पर्शिया के युद्ध की। आखिरकार उस युद्ध के अंदर ऐसा क्या हुआ कि फ्रांस की डिस्ट्रिक्ट एल्सेस और लॉरेन के अंदर जो लोग थे उनकी जिंदगियां पूरे तरीके से बदल गई। आखिरकार युद्ध जो है उसका आम लोगों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है, हमारी भाषा का हमारी जिंदगी के अंदर आखिरकार क्या महत्व होता है। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Bhumika Chauhan, आप हैं Bhumika Chauhan English चैनल पर और आज हम करने वाले हैं the last lesson चैप्टर। अब मेरे पीछे जो लिखा हुआ देख रहे हैं इसका मतलब होता है long live France. French language में जैसे हम हिंदी में बोलते हैं भारत जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद, वैसे ही है ये लॉन्ग लिव फ्रांस। आखिरकार क्यों, क्या मतलब है इसका, आखिरकार ये यहां क्यों लिखा गया है? आज ये जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं इसके अंदर आपको दो कैरेक्टर्स देखने को मिलेंगे। एक है हमारे टीचर जो 40 साल से एक ही स्कूल में हजारों बच्चों को पढ़ा चुके हैं, और एक है छोटा सा बच्चा जो हमेशा पढ़ाई को टालता रहता है, जैसे आप और हम कि कल कर लेंगे, आज तो कौन सी नई बात है, अभी तो हमारे पास बहुत समय है। ये चैप्टर हमें एक बहुत ही प्यारी सीख देकर जाएगा कि आखिरकार क्यों हमें हर एक चीज को कल पर नहीं टालना चाहिए, हमें हमारी भाषा को क्यों मजबूत बनाकर अपने बीच जिंदा रखना चाहिए और आखिरकार युद्ध क्यों नहीं होने चाहिए। आ जाइए, अल्फोंसे डॉडे ने बहुत ही प्यारी एक कहानी हमें बताई है फ्रांस और पर्शिया के बीच में जो युद्ध हुआ 1870 से 1871 के अंदर, जिसके अंदर पर्शिया जीत गया। पर्शिया जो है उस समय के अंदर आप देखेंगे जर्मनी, पार्ट्स ऑफ ऑस्ट्रिया और पोलैंड से मिलकर बना था। अब जब ये युद्ध हुआ, फ्रांस हार गया, तो बर्लिन से ऑर्डर आए। बर्लिन क्या है, जर्मनी की लार्जेस्ट सिटी है। वहां से ये ऑर्डर आए कि अब से फ्रांस के अंदर क्या नहीं किया जाएगा। फ्रांस की जो दो डिस्ट्रिक्ट है एक्चुअली, एल्सेस और लॉरेन, ये जो दो डिस्ट्रिक्ट आपको यहां दिखाई दे रही हैं, इन दोनों डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर अब से फ्रेंच लैंग्वेज नहीं पढ़ाई जाएगी, इसकी जगह अब से यहां पर जर्मन लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी। बेटा किसी इंसान से अगर उसकी भाषा छीन लोगे ना तो उसका अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा। हमसे अगर हमारी हिंदी भाषा छीन ली जाए तो, तो क्या आगे आने वाली जनरेशन हमारे जो कल्चर है, हमारे जो भी ट्रेडिशन है, हमारी जो मातृभाषा है, उससे दूर नहीं हो जाएंगे और एक दूसरे कल्चर से ज्यादा रिलेट नहीं कर पाएंगे? कर पाएंगे ना? तो या आखिरकार इंपॉर्टेंस क्या है इस भाषा की, आइए जानते हैं। अल्फोंसे डॉडे ने ये चैप्टर लिखा है और ये कहानी बताते हैं 1870 की, जब पर्शियन फोर्सेस जो थी किसके अंडर? बिस्मार्क के अंडर। पूरा नाम है ऑटो वॉन बिस्मार्क। ये पहले चांसलर थे जर्मनी के। इन्होंने फ्रांस के ऊपर आक्रमण किया और उसको कब्जा लिया। एल्सेस और लॉरेन नाम की जो डिस्ट्रिक्ट है, इन पर क्या प्रभाव पड़ा वो उस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं। जो फ्रेंच डिस्ट्रिक्ट थी एल्सेस और लॉरेन, ये पर्शियाई हाथों में चली गई। तो जो पर्शियन रूलर्स थे, जो शासक थे, उन्होंने क्या किया, मना कर दिया कि अब से फ्रेंच भाषा जो है इन स्कूल्स के अंदर नहीं पढ़ाई जाएगी। और अब ये जो चीज थी वहां गांव के लोगों के ऊपर, वहां के बच्चों के ऊपर, वहां के टीचर्स के ऊपर तूफान बिजली बनकर गिरी, क्योंकि वो सभी कभी भी अपनी भाषा को वो महत्व नहीं दे पाए, पढ़ाई को वो महत्व नहीं दे पाए। उन्होंने हमेशा उस चीज को कल पर टाला और अब उन्हें लग रहा था कि आखिर वो दिन आ गया, वो समय आ गया जब हम आगे अपनी इस भाषा को पढ़ नहीं पाएंगे। The French teachers were asked to leave. जो फ्रेंच पढ़ाया करते थे उन अध्यापकों को बोला गया कि आप यहां से जाइए, अब आपका कोई काम नहीं है। अब एम हैमल जो है उस स्कूल के अंदर और नहीं रुक सकते थे, नहीं टिक सकते थे। वो काफी उदासी भरा दिन था उनके लिए। केवल एक दिन पूरा इस चैप्टर में दिखाया गया है, वो दिन कैसे उस एक टीचर का बीता जो 40 साल से उस स्कूल में पढ़ा रहा था, बहुत ही उम्दा तरीके से यहां बताया गया है। अब क्योंकि वो टीचर बहुत उदास है, 40 साल तक वहां पढ़ाने के बाद आज उसका आखिरी दिन है, क्योंकि ऑर्डर आ गए हैं बर्लिन से कि अब से फ्रेंच लैंग्वेज नहीं पढ़ाई जाएगी, फ्रेंच टीचर्स को बाय बाय कर दिया गया। लेकिन फिर भी एम हैमल ने उस दिन पूरी निष्ठा के साथ अपने बच्चों को पढ़ाया, क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा था कि आज ही इन बच्चों को पूरे तरीके से मैं इतना ज्ञान दे दूं कि सब कुछ जितना मुझे आता है ये सब एक दिन में सीख ले। ये जो कहानी है कहीं ना कहीं ये पूरी जो सिचुएशन है उसके दुख को बयां करती है कि कैसे लोगों को महसूस होता है when they don't learn their own language, जब वो खुद की ही भाषा को नहीं सीखते हैं। आप जानते हैं आजकल के बच्चे जो हैं हिंदी में अगर उनसे गिनती बोलने को कहो उन्हें नहीं आती है। हिंदी में कम नंबर है, इंग्लिश में ज्यादा नंबर है, राइट? तो ये बहुत ही एक बुरी चीज है, गलत चीज है, क्योंकि हम भारत के लोग हैं, हमारी जो पहचान है हमारी हिंदी भाषा, हमारी संस्कृत भाषा से है, उससे पकड़ हमें बनाकर हमेशा रखनी चाहिए। आज आपको ये इस चैप्टर के जरिए समझ में आ जाएगा। It tells us about the significance of one's language in one's life. ये हमें बताएगा चैप्टर कि एक भाषा जो होती है उसका एक जिंदगी के अंदर, हमारी जिंदगी के अंदर क्या महत्व होता है।
And how important it is to safeguard it, और कितना ज्यादा जरूरी है इसकी रक्षा करना, कितना ज्यादा महत्वपूर्ण है आखिरकार इसकी रक्षा करना। आइए इस चैप्टर को शुरू करते हैं मेन पॉइंट्स के जरिए। Franz is afraid to go of going to school as he has not learned participle. दो कैरेक्टर्स आपको इसके अंदर बेटा जी देखने के लिए मिलेंगे। एक होंगे हमारे एम हैमल, जो कि आपके हैं फ्रेंच टीचर, पिछले 40 साल से स्कूल में पढ़ा रहे हैं, और दूसरा है आपका फ्रांस, एक छोटा सा बच्चा, राइट। और देखेंगे कि किस तरीके से इस बच्चे को बुरा लगता है जब इसे पता चलता है कि आज के बाद उसको इस लैंग्वेज को पढ़ने को नहीं मिलेगा। चलिए, सुबह सुबह का समय है, फ्रांस को बड़ा डर लग रहा था कि यार मुझे स्कूल नहीं जाना है। उसे दिख रहा है दिन कितना सुहाना है, अच्छा है, आखिरकार मैं स्कूल क्यों जाऊं। अक्सर हमें स्कूल जाने से डर तब लगता है जब हमने कुछ तैयार नहीं किया होता, स्कूल में टेस्ट होता है, कॉपीज चेक करनी होती है, ऐसी बहुत सारी चीजें। यहाँ पर एम, हमारे जो एम हैमल हैं उन्होंने पार्टिसिपल बोला था बच्चों को याद करके आने को, हमारे फ्रेंड्स ने वो नहीं किया है। अब उसने देखा यार बाहर इतना खूबसूरत मौसम हो रहा है, पर्शियन सोल्जर्स ड्रिल कर रहे हैं। चैप्टर में बोला गया पर्शियन सोल्जर्स ड्रिल कर रहे हैं, जो कि इंडिकेट करता है कि फ्रांस हार चुका है एल्सेस और लॉरेन के अंदर, अब पर्शियाई लोग शासन कर रहे हैं, इसीलिए पर्शियन सोल्जर्स को ड्रिल करते हुए, प्रैक्टिस करते हुए दिखाया जा रहा है, ठीक है ना। बढ़िया सूरज निकला हुआ है, चिड़ियाएं चहचहा रही हैं, ठीक है, और पर्शियन सोल्जर्स ड्रिल कर रहे हैं। पर उसने इन सभी चीजों को साइड में किया, रेजिस्ट किया इन सभी चीजों को, और कहां चला गया, स्कूल की ओर आगे बढ़ गया। उसका मन तो किया कि जाता हूं आराम से मजे करूंगा, क्या ही रखा है स्कूल में, पार्टिसिपल्स का तो पी भी नहीं आता है, पर फिर भी वो जैसे तैसे करके स्कूल की ओर चला गया। रास्ते में फ्रांस जब टाउन हॉल को क्रॉस करता है, ये होता है टाउन हॉल, यहां पर एक बुलेटिन बोर्ड लगा हुआ होता है। बुलेटिन बोर्ड मतलब जो भी जरूरी सूचना होती है जो लोगों तक पहुंचानी होती है सरकार को, वो अक्सर यहीं पर लगा दी जाती है ताकि सभी लोगों को पता चल जाए। अब बुलेटिन बोर्ड पर हमेशा से बुरी खबरें ही आई थी, ठीक है, कभी हम कोई वॉर हार गए हैं, ड्राफ्ट की, ऐसी अलग-अलग बुरी खबरें हमेशा बुलेटिन बोर्ड से सुनने को मिली थी। अब जब फ्रांस जा रहा था स्कूल की तरफ तो वो देखता है बुलेटिन बोर्ड पे इतनी ज्यादा भीड़ लगी है, तो वो सोचता है यार अब क्या हो गया, हमेशा यहाँ बुरी खबर ही होती है, आज इतनी भीड़ क्यों लगी है। लेकिन क्योंकि वो स्कूल के लिए लेट हो रहा था इसीलिए वो उस पर बिना ध्यान दिए, बिना रुके आगे बढ़ता चला जाता है। इतने में ही वहां पर ब्लैकस्मिथ होता है एक, और वो उसे बोलता है कि अरे अरे स्कूल जाकर तुम्हें बड़ा समय मिलेगा, आराम से जाओ।
तो उसे लगता है ये ना मेरा मजाक उड़ा रहा है क्योंकि मैं लेट हो रहा हूं, तो उसकी बात पर ध्यान नहीं देता और हाफते हाफते फ्रांस जो है अपनी क्लास के बाहर जो बगीचा है वहां तक पहुंच जाता है। अब लोग वहां पर बुलेटिन बोर्ड पर कुछ कुछ पढ़ रहे होते हैं, वहां पर नोटिस पोस्ट किया गया होता है जो ऑर्डर्स आए थे हेडक्वार्टर्स से, राइट। तो उसने वो पढ़े नहीं है, अभी तक फ्रांस को पता नहीं है कि आखिरकार क्या बुलेटिन बोर्ड पर लगा हुआ है। फ्रांस जब दौड़ता हुआ जा रहा था वहां से, तो वॉचर ब्लैकस्मिथ जो था वो उसको बुलाता है और वो कहता है उसको कि जल्दबाजी करने की कोई जरूरत नहीं है, तुम्हें आगे बहुत समय मिलेगा। और फ्रांस को लगता है कि वो उसे टीज कर रहा है। स्कूल पहुंचने पर वो नोटिस करता है। अब फ्रांस स्कूल पहुंच गया तो फ्रांस ने सोचा था स्कूल में तो बहुत ज्यादा शोरगुल होगा, मैं क्या करूंगा, चुपचाप इतने सारे शोरगुल में जाकर अपनी सीट पर बैठ जाऊंगा और किसी को पता भी नहीं चलेगा। लेकिन जैसे ही फ्रांस स्कूल पहुंचा, वो वहां जाकर देखता है कि स्कूल में सन्नाटा है, पिन ड्रॉप साइलेंस। अब वो कहता है यार आज के दिन ही ऐसा होना था क्या? रोज स्कूल में बच्चों के चिल्लाने चीखने की आवाज आती है, टीचर के रूलर को डेस्क पे मारने की आवाज आती है, ड्रॉर के खुलने बंद करने की आवाज आती है, बच्चों के एक स्वर में गाना गाने की आवाज आती है, आज कहां गई? इतनी तेज आवाज आती है कि बाहर गली तक सुन जाए। लेकिन आज क्या हुआ? क्या आज ही ऐसा होना था? अनयूजुअल सीन दिखता है उसको मॉर्निंग में, साइलेंस दिखती है। वो उसको बोलता है संडे मॉर्निंग जैसा स्कूल दिख रहा था, संडे मॉर्निंग जैसा, क्योंकि संडे मॉर्निंग को स्कूल क्या होगा? शांत होगा। सो, बहुत सारी नॉइस जो है वो आती है अक्सर स्कूल में से सुबह सुबह। जैसे आप भी सुबह सुबह स्कूल जाते होंगे तो बहुत सारी आवाजें आती होंगी। इस पॉइंट को बहुत अच्छे से याद करना, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। कैसी कैसी होती है? डेस्क के मूव करने की आवाज होती है, बच्चों के लेसन को रिपीट करने की होती है, टीचर के टेबल पर, अ, स्केल को पीटने की होती है, और बहुत सारी ऐसी आवाजें आपको वहां पर देखने के लिए मिल सकती है, सुनने के लिए मिल सकती है। पर उस दिन तो बिल्कुल संडे मॉर्निंग जैसी साइलेंस थी। तो आखिरकार ऐसा क्यों था? फ्रेंड सोचा अरे यार मैंने तो सोचा था कि मैं पहुंच जाऊंगा यहाँ पर, पर अभी मैं क्लास में कैसे जाऊं, ये तो एम्बेरसमेंट हो गया, अब क्या करूं मैं। पर उस दिन सब कुछ शांत था, संडे मॉर्निंग जैसा था। अब फ्रांस को शर्म आ रही है कि क्लास में एंट्री कैसे लूं। खिड़की में से झांक कर देखता है, क्या सारे दोस्त क्लास में बैठे हुए हैं। सोचता है अब क्या करूं, अब तो बेइज्जती हो गई, चुपचाप चुपचाप चुपचाप।
बहुत हिम्मत जुटाकर गेट पर जाता है। एम हैमल देखते हैं, उसे लगता है टीचर डांटेगा, पर टीचर नहीं डांटता। टीचर कहता है अरे फ्रांस, हम तुम्हारे बिना ही शुरू करने वाले थे, आ जाओ। फ्रांस सोचता है ये क्या, आज सूरज कहां से निकला है ब्रो, आज इसने डांटा कैसे नहीं। वो इस मौके का फायदा उठाकर फटाफट से डेस्क पे से कूद कर अपनी साइड पे जाकर बैठ जाता है। अब थोड़ा सा रिलैक्स हुआ ही होता है, वो कुछ नोटिस करता है। वो देखता है अरे ये टीचर ने कौन से कपड़े पहने हुए हैं। आगे देखो, एंटर कर लेता है क्लास में सबके सामने, ठीक है कर लिया। जैसे ही क्लास में बैठा अपनी डेस्क पे जाके उसने देखा टीचर इतना सजा धजा कैसे आज, ग्रीन कलर का कोट, सफेद फ्रिल वाली शर्ट पहन रखी है, टोपी एम्ब्रॉयडरी वाली लगा रखी है। ये कपड़े तो वो कभी-कभी पहनता है, हमारा टीचर ये कपड़े तो कभी-कभी पहनता है, आज कैसे पहन लिया हमारे टीचर जी ने। जैसे स्कूल में प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन है, पीटीएम है, उस दिन आते हैं ये सुंदर तैयार होके, आज क्यों आ गए? कह रहा है सुबह से हो क्या रहा है आखिरकार, ये समझ नहीं आ रहा। फिर पीछे मुड़ के देखता है तो बैक बेंच जो होती है वो खाली होती है हमेशा, आज वहां पे गांव के लोग बैठे हुए हैं। वो फिर से शौक में आ जाता है कि आखिरकार ये हो क्या रहा है ब्रो, बुरा हाल। टीचर ने क्या पहना हुआ था? ग्रीन कोट पहना हुआ था, फ्रिल की शर्ट पहनी हुई थी, सिल्क की कैप लगाई हुई थी, एम्ब्रॉयडरी वाली। अब टीचर तो ऐसे कपड़े इंस्पेक्शन वाले दिन या प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन वाले दिन पहनते हैं केवल, ठीक है। आखिरी जो बेंचेस थी क्लासरूम की वो भरी हुई थी गांव के लोगों से। आखिरकार ये जो सीनियर लोग थे इन्हें पता था कि अब से इन दोनों डिस्ट्रिक्ट में फ्रेंच लैंग्वेज नहीं पढ़ाई जाएगी, तो हमारे टीचर जी का ये आखिरी दिन है, तो वो अपनी रिस्पेक्ट शो करने के लिए वहां पर आकर बैठे हुए थे। और उन पीछे बैठे हुए बंदों में आप हौजर देख सकते हैं जिन्होंने एक थ्री कॉर्नर्ड हैट पहना था, ठीक है, रिटायर्ड मेयर था, पोस्ट मास्टर था, और ऐसे बहुत सारे बुजुर्ग लोग, बड़े लोग, सीनियर लोग गांव के वहां पर उन्हें सम्मान देने के लिए आए थे अपनी भाषा को, अपने टीचर को। ये उनका एक क्षमा मांगने का तरीका था कि आखिरकार क्यों हमने सही समय रहते अपनी भाषा को, अपने टीचर को, स्कूल को, पढ़ाई को इंपॉर्टेंस नहीं दी। एम हैमल उन्हें बताते हैं कि ये उनका आखिरी लेसन है, आखिरी फ्रेंच लेसन, क्योंकि पर्शियन जो हैं बर्लिन के अंदर उन्होंने ऑर्डर दे दिए हैं कि फ्रेंच लैंग्वेज पढ़ाया नहीं जाएगा, अब से एल्सेस और लॉरेन के अंदर जर्मन लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी। और जैसे ही ये ऑर्डर दे दिए गए तो अब मेरा आखिरी दिन है यहां पर। और ये शब्द फ्रांस के सर के ऊपर बिजली की तरह गिरते हैं। फ्रांस ऐसे एकता कपूर के नाटक की तरह, क्या क्या वो सोचता है ये हुआ क्या, एकदम से रिग्रेट होने लग जाता है उसे। Franz regretted for not being serious towards studies and for wasting his time and hunting birds, eggs and playing in the Saar River. एकदम से बुरा लगने लग जाता है कि मैंने सीरियसली क्यों नहीं लिया पढ़ाई को। पहले तो मुझे अंडे चुगने हैं बर्ड्स के, है ना, इधर उधर घूमना है, सार नदी में आ, मजे करने हैं। मैंने पहले सीरियसली क्यों नहीं लिया पढ़ाई को। गांव के लोग आए हुए थे, बैठे हुए थे क्लास के अंदर, वो भी इस बात पर पछता रहे थे कि पढ़ाई क्यों नहीं करी हमने समय रहते। Well, in their childhood they had come to thank their teacher for the 40 years of service. वो यहां धन्यवाद अदा करने आए हुए थे अपने टीचर का जिन्होंने 40 साल दिए। अब एम हैमल जो है ना यहां पर बताने वाले एक्चुअल में कि गलती किसकी है। वो ये बोलते हैं, फ्रांस को खड़ा करते हैं और उससे बोलते हैं कि भाई चलो पार्टिसिपल के रूल्स रिसाइट करो। अब फ्रांस चाहता था कि वो सब कुछ बोल दे, रिसाइट कर पाए उस चीज को, बट वो नहीं कर पाया। और उस समय एम हैमल उसे डांटते नहीं है, बल्कि बाकी सब लोगों के साथ उसे समझाते हैं कि इसमें केवल इसकी गलती नहीं है, इसमें मेरी गलती है, इसमें आपकी गलती है, इसमें इसके पेरेंट्स की गलती है और इसमें इसकी भी गलती है। आखिरकार क्यों है हम सबकी गलती इसमें कि हम नहीं पढ़ पा रहे अपनी ही भाषा को। Teacher calls out to Franz as it is his turn to recite the topic of participles. M Hamel कहते हैं उन सभी लोगों को अल्सेस और लॉरेन के कि आप सभी को ब्लेम किया जाना चाहिए। अब वो जब नहीं पढ़ पाता है तब वो समझाते हैं कि आखिरकार क्यों केवल इसका कसूर नहीं, हम सबका कसूर है। देखिएगा, क्योंकि कभी भी हम लोगों ने अपनी पढ़ाई को सीरियसली नहीं लिया। He tells the class that the enemies would laugh at them. कह रहे हैं ये जो हमारे शत्रु है ना, हम पर राज कर रहे हैं, आज हमें हरा दिया है, ये हंसेंगे हम पर, कहेंगे काय के फ्रेंच आदमी हो तुम, तुम्हें अपनी लैंग्वेज तक नहीं आती, हिंदी अगर हमें ना आती हो, सामने वाला बंदा आसानी से बोल सकता है ना कि काय बात का भारतीय भाई, तुझे अपनी भाषा ही नहीं आती है, बोल देगा ना। बस वैसे ही बोलते हैं कि ये लोग जो हम पर राज कर रहे हैं आज, ये हमें बोल देंगे कि किस बात के फ्रेंचमैन हो, तुम्हें तो तुम्हारी भाषा ही नहीं आती, और अब आगे आने वाली जनरेशन को तो बिल्कुल भी नहीं आएगी। They can neither speak nor write their own language. He says that Franz should not feel guilty as everyone is at fault. बोलते हैं फ्रांस को अकेले को गिल्ट फील करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि गलती सबकी है। बोले गलती मेरी भी है, जब मुझे फिशिंग करने का मन होता था तो मैं तुम्हें छुट्टी दे दिया करता था, या मैं अपने पौधों में पानी डलवाने के लिए बच्चों को भेज दिया करता था, या आप लोग बच्चों को अपने साथ काम पर ले जाया करते थे ताकि दो एक्स्ट्रा पैसे कमा सकें। गलती हम सबकी है। हम ये सोचते रहे कि कल कर लेंगे, कल कर लेंगे, कल कर लेंगे, और आज वो दिन आ गया है जब हम नहीं कर पाएंगे, राइट? एम हैमल प्रेज करते हैं अपनी मदर टंग को, तारीफ करते हैं कि क्यों फ्रेंच इतनी प्यारी लैंग्वेज है। वो फ्रेंच लैंग्वेज को मोस्ट ब्यूटीफुल, क्लियरेस्ट और मोस्ट लॉजिकल लैंग्वेज बताते हैं वर्ल्ड के अंदर। जो ये चैप्टर पढ़ा रही हूं ना, जो भी पॉइंट्स यहां लिखे हुए हैं, ये इस चैप्टर के मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जहां से सवाल बनते हैं एग्जाम्स के अंदर। ठीक है बच्चों, He tells the class to guard their language. वो क्लास को बोलते हैं कि अपनी भाषा को अब तुम्हें क्या करना है, प्रोटेक्ट करके रखना है। क्यों? क्योंकि जब तक तुम अपनी भाषा पर पकड़ बनाकर रखोगे तब तक यह समझ लेना कि तुम्हारे जेल के ताले की चाबी तुम्हारे पास है, तब तक वो लोग तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। हमारी भारतीय सभ्यता के ऊपर न जाने कितने लोग आए, कितने लोगों ने आक्रमण किया, अपनी सभ्यताओं को थोपने की कोशिश की, लेकिन कहीं ना कहीं भारतीय सभ्यता की नींव इतनी ज्यादा मजबूत थी कि कोई इसे हिला ना सका, क्योंकि हमने अपनी पकड़ बनाकर रखी हुई थी अपनी सभ्यता, अपनी संस्कृति, अपनी भाषा के ऊपर। बस यही चीज यहां पर एम हैमल भी बताना चाह रहे हैं, केवल यही चीज यहां पर समझाना चाह रहे हैं कि अगर अपनी भाषा पर पकड़ रखोगे तो चाहे कितने साल की भी गुलामी क्यों ना हो, अपनी भाषा, अपना ट्रेडिशन, अपना कल्चर जब तक तुम्हारे पास है, सेफ है, मौजूद है, जिंदा है, तब तक तुम्हारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। Knowing the mother tongue well as a language is a tool to fight domination, क्योंकि अपनी मदर टंग जानना, पहचानना, आना कहीं ना कहीं एक टूल है। डोमिनेशन जो होगा ना तुम्हारे ऊपर अभी, जो तुम्हारे ऊपर अभी शोषण होगा, उससे फाइट करने का। सो, uh, यहां तक का समझ में आ गया। Teacher took a lesson in grammar. उसके बाद टीचर ग्रामर का एक लेसन uh, बताते हैं बच्चों को। ग्रामर के बाद एक लेसन होता है राइटिंग के ऊपर, तो वो बच्चों के लिए कॉपीज लेकर आए हुए होते हैं, ठीक है, जिसमें एल्सेस लॉरेन, एल्सेस लॉरेन लिखा हुआ होता है, फ्रांस एल्सेस, फ्रांस एल्सेस लिखा होता है, सॉरी, ठीक है। नई नोटबुक्स लेकर आते हैं, बहुत प्यारी हैंडराइटिंग में लिखा हुआ होता है। तो हमारा फ्रांस जो है वो सोच में पड़ जाता है, बहुत दुखी हो रखा होता है। वो कहता है कि वो कॉपीज ना हमें ऐसे लग रही थी जैसे पूरी क्लास में छोटे छोटे झंडे लहरा रहे हैं। बहुत ही प्यारा था ये। और फिर वो और सोचता है और सोचता है और वो ये बोलता है, क्लास में एक मक्खी आ जाती है, एक बीटल आ जाती है, बीटल आ जाती है, एक कीड़ा आ जाता है, एक्चुअली मक्खी कह रही हूँ। तो किसी का भी ध्यान उसके ऊपर नहीं जाता क्योंकि सब लोग अपने काम में इतना ज्यादा गहराई से लगे हुए होते हैं जो लिखने के लिए दिया होता है।
और उसके बाद कहीं ना कहीं उसे ऊपर जब वो देखता है तो कबूतरों की कू की आवाज आती है और फिर वो इस थॉट में पड़ जाता है कि क्या किसी के ऊपर जबरदस्ती कोई चीज थोपने से चीजें ठीक हो जाती है। वो कहता है कि हम लोगों को तो चलो जबरदस्ती करके तुम जर्मन लैंग्वेज पढ़ाने के लिए बिठा रहे हो, क्या इन कबूतरों को भी ऐसा करोगे? इनसे भी गाने गवाओगे क्या तुम जर्मन लैंग्वेज में? कहने का मतलब उसका ये था कि जब आपके ऊपर आसपास के इस तरीके का आपका सराउंडिंग चेंज होता है या वॉर होता है, तो केवल जो लोग युद्ध करने गए हुए हैं वही पीड़ित नहीं होते हैं, आम जनता भी बहुत पीड़ित होती है और आपके आसपास की सराउंडिंग जो है वो भी उतनी ही ज्यादा पीड़ित होती है। तो वो यहाँ पर ये कहते हैं कि आ, क्लास में फ्रांस वंडर करता है कि ये पर्शियन जो फोर्सेस हैं क्या ये इन कबूतरों से भी इनकी भी भाषा बदलवा देंगी, क्या इनसे भी इन गाना जो है जर्मन में गवाएँगी क्या? तो राइटर यहाँ पर ये कहना चाहता है कि लैंग्वेज एक नेचुरल चीज है यार, ठीक है, बचपन से हम अपनी भाषा बोलते आए हैं और ये किसी के ऊपर थोपी नहीं जा सकती, बी it the pigeons और दी फ्रेंचमैन, चाहे वो फ्रेंचमैन हो चाहे वो पिजन्स हो। समझने की बात यहां पर सबसे ज्यादा जो है वो ये है कि आपकी जो भाषा है वो सेव करना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप वो नहीं जानते हो तो आपको अपने ऊपर लानत होनी चाहिए, ठीक है। एटलीस्ट लिखना और बोलना तो आना चाहिए, अपने बच्चों को भी आगे सिखाना, आगे आने वाली जनरेशन को भी आगे सिखाना जरूरी है, राइट। सो उसके बाद घड़ी में बारह बज जाते हैं और कहीं ना कहीं एम हैमल जो है वो बोलना शुरू करते हैं। एम हैमल उस समय कुर्सी पर बैठे होते हैं जब सभी बच्चे कुछ कुछ लिख रहे होते हैं जो कॉपीज उन्होंने दी थी, और वो उस क्लास को निहार रहे होते हैं और वो एक एक चीज को बहुत गहराई से देख रहे होते हैं, मानो उस चीज को वो अपने अंदर बसाने की कोशिश कर रहे हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि मैंने यहाँ अपने चालीस साल बिताए, छोटे छोटे पौधे लगाए थे जो अब बड़े हो गए हैं, अब मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा। चालीस साल एक जगह रहने के बाद वहां से जाना बहुत मुश्किल होता है, राइट। ऊपर उनके सामान पैक हो रहा है और उनके जाने की तैयारी हो रही है। बारह बज जाते हैं घड़ी में, बहुत दुख के साथ, भारी कदमों के साथ वो अपनी कुर्सी से उठते हैं, बहुत इमोशंस के साथ। He took a piece of chalk and wrote the words, Vive la France. Long live France. बड़ा बड़ा, जितना बड़ा हो सकता था पीछे बोर्ड के ऊपर उन्होंने वो लिखा और इस तरीके से एक जेस्चर किया कि आप जा सकते हैं, आपकी क्लास खत्म हुई। उनका गला इतना भारी था कि वो कुछ बोल भी नहीं पाए और इस तरीके से ये चैप्टर यहाँ पर खत्म हो गया। मैं आशा करती हूँ चैप्टर आपको पसंद आया होगा, मजा आया होगा। इस चैप्टर के जो भी इंपॉर्टेंट वर्ड्स थे वो मैंने यहाँ पर आपके लिए लिख दिए हैं, अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं।
और कुछ वर्ड्स ये रहे जो मैं आपके लिए लेकर आई थी। मैं आशा करती हूँ ये चैप्टर आपको समझ में आया होगा। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैं आपको जरूर बताऊंगी। और uh, मुझे तो बड़ा मजा आया इस चैप्टर को पढ़ाने में, आशा करती हूँ आपको भी आया होगा। अगर मजा आया तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताओ और मुझे ये बताओ कि आखिरकार आपके साथ अगर ऐसा हो तो उस समय आपका रिएक्शन कैसा होगा, अगर आपको कल को पता चले कि अब से हिंदी भाषा आपको आपके स्कूल्स में नहीं पढ़ाई जाएगी। कमेंट करके मुझे जरूर बताना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि क्लासेस के नोटिफिकेशन मिल सके। Bye bye guys, take care, all the very best.